1945 में जब दुनिया द्वितीय विश्व युद्ध लड़ रही थी, तब दुनिया का सबसे पहला कंप्यूटर बनकर तैयार हुआ, जिसका वजन 30 टन था, जो एक पूरे बड़े कमरे में रखा जाता था। लेकिन आज 2019 में कंप्यूटर का वजन घटकर मात्र 2 kg हो गया है और अभी के कंप्यूटर पहले से ज्यादा फीचर्स वाले हैं। टेक्नोलॉजी धीरे धीरे एडवांस होती जा रही है। केवल 70 सालों में ही दुनिया में इतना बड़ा बदलाव आया है, तो सोचिए 2060 में आखिर ये दुनिया कैसी होगी, 2060 में टेक्नोलॉजी कैसी होगी। यह जानने के लिए यह वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके Bell icon जरूर दबाना। 2060 में हम बहुत ही ज्यादा एडवांस मोबाइल और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का प्रयोग कर रहे होंगे। आपको तो पता ही होगा कि 5G India में आ रहा है और आगे चलकर इंटरनेट बहुत ही ज्यादा एडवांस होने वाला है। इस चैनल पे 5G पर एक स्पेशल वीडियो भी बनाया हुआ है, उसे आप आई बटन पर क्लिक करके जरूर देखना। 2060 में वर्चुअल रियलिटी बिल्कुल ही आम बात हो जाएगी। उस समय नैनो टेक्नोलॉजी की मदद से आर्टिफिशियल ब्रेन भी बनाया जाएगा, जो बहुत ही ज्यादा विकसित होगा। उस समय ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस से कंप्यूटर को दिमाग से जोड़ पाना बिल्कुल ही संभव होगा, जिससे हमारे ब्रेन की सारी इंफॉर्मेशन एक हार्ड डिस्क में सेव हो जाएगी, जिसका उपयोग डाटा फाइल के रूप में भविष्य में भी किया जाएगा। 2060 में हमारे घर पूरी तरह से इंटरनेट टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से लैस होंगे, जिससे हम अपने घर के किसी भी इक्विपमेंट जैसे रेफ्रिजरेटर, टेलीविजन, बल्ब्स को बैठे बैठे इंटरनेट एप्लीकेशन से कंट्रोल कर पाएंगे, जिससे आप कहीं भी रहकर अपने घर पर पूरी तरह से नजर रख पाओगे। आज तक धरती से बाहर स्पेस में कुछ गिने चुने लोग ही एस्ट्रोनॉट्स बनकर गए हैं, लेकिन उस समय स्पेस में जाना बहुत ही आसान हो जाएगा। इस समय भी बहुत सारी कंपनी इस प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। 2060 में बहुत सारे अमीर लोग स्पेस को एडवेंचर ट्रिप की तरह घूमेंगे। अगर आप Flying car में घूमना चाहते हो तो इसके लिए आपको ज्यादा इंतजार की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह फैसिलिटी जल्द ही दुनिया में उपलब्ध हो जाएगी। इसके साथ साथ फ्यूचर में Driverless car भी आप देख पाओगे। ये काम नॉर्मली सेंसर पर डिपेंड करेगी, जो कारों को कंट्रोल किया करेगी। ऐसे सभी कार और रोड्स सेंसर के साथ पूरी कंप्यूटराइज्ड होगी, जिससे एक्सीडेंट बहुत ही कम हो जाएगी। ऐसी कारों का टेस्ट अभी दुबई में 2017 में हुआ है और ऐसे कारें दुबई में 2030 तक आम लोगों के प्रयोग के लिए होने लगेगी। अभी के समय में स्पेस टेक्नोलॉजी से अलग अलग जगहों में सिग्नल भेजकर किसी एलियन सिविलाइजेशन को ढूंढा जा रहा है। तो यह भी हो सकता है कि 2060 में हम एलियन सिविलाइजेशन से कम्युनिकेट कर पाए। इतने सारे डेवलपमेंट के साथ साथ दुनिया की आधी नौकरियां भी खत्म हो जाएगी, जिससे बहुत ही भयानक बेरोजगारी की हालत हो जाएगी। उस समय सारे काम को मशीनों से किया जाने लगेगा। उस समय दुनिया की 75% आबादी शहरों में रहेगी और उस समय दुनिया की पॉपुलेशन 10 बिलियन से भी ज्यादा होगी। तो इन सभी प्रेडिक्शन में से आपको कौन सा प्रेडिक्शन सबसे अच्छा लगा और उसे जरूर होना ही चाहिए, कमेंट में जरूर बताइए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। इसी तरह की साइंस वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके Bell icon जरूर दबाना।